कि और मैंने आपको बताया था कि हमने कराची से डॉक्टर ताहिर संसी को रिक्वेस्ट की है कि वह तश्रीफ नाएं और यह वहां नाशनल इंस्ट्ट्ट ब्लाड डिजीजेज के वहां प्रोफेसर है यानि जो जिस मसले के ऊपर एक्सपर्टीज इनके पास है शायद बहु इस जो था करवाया देखने के लिए नहीं के इनका बोन मैरूक्ष ठीक काम करना क्यों अगर वह हमें कोई कमी केशी होती तो तो फिर हमें मजीद आगे पेट सक्न कराने की जूरुत पर गाँंlungen की करने की तुस टेस्ट हامें शक था कि एक आटो इम्युन डिसॉर्डर है जो अचानक भी हो सकता है विच इन्दर यह होता है कि आपकी अपनी जो कुवत मदाफियत की जो एंटी बॉडी होती है वो किसी आपकी ही अपनी सेल को डिस्ट्रॉई करना शुरू करते थी और क्योंकि उनके बाकी ब्लाट इंडिसस जो थे वो सारे सही आ रहे थे यानि ब्लाट टेस्ट में बाकी जैसे हीमोग्लोबन उनका 13.8 ग्रान था उनके यूकोसाइड काउंट बिलकुल ठीक था और का ट्रीटमेंट जो है वो बैसिकली इंब्यूनो ग्लाबलीन्स है कि आप जो यह एंटी बाडी बनते हैं उनको तो सुबह से नवाज शरीफ सहाब की ट्रीटमेंट शुरू हो गई है उनको सारी चीज बाकाइदा ताहरी शमसी ने एक्स्प्लेंट कि उनको बताया और उन का ड्रॉन बगरा देखें और अब उनके इस वक्त जो उनको अकॉर्डिंग टू बाडी वेट वो कैलकुलेट किया है इन्होंने 400 मिली ग्राम किलो ग्राम और बाडी वो सारी डोज जो है इस वक्त चल रही है जब जो मुकमल हो जाएगी तो उनको प्लेटलेट्स भी दी जाएगे मकसद यह है इनकी बाडी में अपने प्लेटलेट्स चलाफ काम कर रही है उनको स्प्रेस कर दिया जाए जाए ताकि जब हम मझीग प्लेटलेट्स दें तो फिर उनकी वह एंटीबाडी 같은데 ढूंको डिस्ट्रॉई närक्रें वरना आप हम लेटलेट्स दे रहे हैं वह वह मौझूद है वो मुसलसल उनकी वह प्लेटलेस को डुस्ट्रॉइ करी जारी तो अब जिस तरह नोंने हमें ट्रीट्मेंट बताया है वी आर कंटिनुविंग ट्रीट्मेंट सारी जो ट्रीट्मेंट ब्लान है वो आज दुपहर में चीफ मिनिसर साफ के सामने गई और आफ्टर हैस कंसेंट किये बाकाइदा इनकी ट्रीट्मेंट शुरू कर रहे हैं और हमने रिक्वेस्ट की और चीफ मिनिसर साहब ने भी रिक्वेस्ट ताहर साब की किये कि आप रहें क्यूंकि जो असल नताइच सामने आने शुरू होंगे वो इंशालला कल और प है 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 इस तक रिस भी तैस अथिधा यह दा है यह कर दो पाफाने जाता है तो यह डाइकरोंग हो जाता है, खुड़ा भी बिला लिया जाता है। देखे जी मेरा खाल है, सबसे इंपॉर्टन यह चीज थी, कि हमारे पास अपने भी हेमाटॉलिजिस्ट बहुत कॉंपटेंट हेमाटॉलिजिस्ट हैं, और उन्होंने भी इसी शक का इज़ार किया था, हमने मजीद कन्फरमेशन के लिए कहा कि ज़रा हम जितनी एक्सपर्टीज ले सकते हैं, वो बेतर है, इस वज़ए से उनको भी बुला लिया था, पहले दिन भी इसी चीज का शक था, जो आपके साथ मैं अल्रडी डिस्कस कर चुकी थी, मैंने आपको बताया था, कि सबसे पहले तो हमने यह एक्स्ट्लूट करना था, कि कोई वारिल इंफेक्शन ना हो, जिसमें डेंगी जो है, वो सबसे कॉमन थी, जिसकी वज़ा से इतना फॉल हो सकता है प्लेटलेट, वो जब नेगेटिव आया, तो हमारा बिल्कुल इसी तरफ दिहान था, कि आटो इम्यून डिस्योडर ना हो, इसको मजीद कनफर्म करने के लिए, हमने फिर इसी वज़ा से ताहिर शमसी साहब से कल डिसकास किया, अब ये परसों की बात है, कल शाम को मैंने डिसकास किया, अब जितनी दियर उनको कराची से आने में लगी, उतना तो लगना ही था, कितने दिन की वजीड ट्रीटमेंट उन्हें दर्कार होगी जिस तरह नार्मल बिल्कला होगी? देखें जी, इन्शाललह ताहिर साहब के कहने के मताबक ये है, कि हम इन्शाललह अगले दो से तीन दिन में इनकी तबीयत में इंप्रूमेंट देखेंगे. अच्छा मैम ये बताएगा कि मिया मुहमाद भाषी का जो बोन मेरो है ये फंक्शनल है और इनको कैंसल लाहग नहीं है. जो रिपोर्ट आई है और जो रिजल्ट आया उसके मताबक डॉक्टर ताहिर ने वो रिपोर्ट डेखें और ये कन्फर्म किया कि उनका बोन मेरो प्रॉपरली फंक्शन कर रहा है. जो बना रहा है ठीक. मसला यह है कि प्लेट लेट बनने का प्रॉब्लम नहीं है. प्लेट लेट डिस्ट्रॉइ हो रहे हैं तभी तो इस कंपूजन पर पहुंचें के एंटी बॉडी पूडी से बताईए कि अपाकिसान से बाहर उनके इलाज की कोई प्रपोजल, कोई तज कर भी नहीं किया और उन्होंने मुत्मेराइब को मैंने कल भी बताया कि वो यहां के टieux क्रीपन से मुत्मे Papa का चと思います कि बारहाrain मुन اौना कि अ्यूघ यह कि तो महा उनकी नहीं przeci प्रॉम्बोसाइटोपीनिक परपरा कोई भी किताब खोल के देख ले उसमें एक सेट वो पताया हुए और हम वो सेट ऑपरेश्टिनियु पूसीजर करते है जिए जब पेशेंट को इस सुर्दियाल में इंजेक्शन लगाया जाते हैं पेटा यह जब नॉमल अंडर नॉमल सरकंस्टांसेज जब प्लेटलिक्स गिरते हैं और हमने अइडेंटिफाय कर लिया है कि एंटी बॉडिस की वज़ा से हो रहा है तो इंजेक्शन शुरू करती है अब मकसद यह है कि वक्त लगेगा कि वह एंटी बॉडिस जो है उनकी उपर यह जाकि मिनोग्लाबली अपन अब अब लिए खत्रे के बाइस होते हैं अब मसला यह है कि आपके टांग पड़ा है मेरे भी पढ़ जाता है कि दफा चोट चोटे दब्बे पढ़ जाते को ऐसी परिशानी वाली बात नहीं है लेकिन नाच्रुली उनके क्योंके प्लेटलेट्स कम थे तो वह हमने खास त होते हों तोड़ी तोड़ी प्रिटीकल हैमरिचेज हम कहते हैं राइसी लगती है और सुबा से जो वह राइस है वो टोटली स्टेबलाइज हुई है मैंने खास तौर पिन से अभी आके यही बात पूची कि जितनी राइस उनकी सुबा थी क्या अभी भी उसी तरह है यह को है कि जितनी रौशनी आपनी कीवी है ना इसमें वह मच्छर नहीं आता आपके बारी इसका फाइदा बढ़ा है यह कह दें किया नवाज श्रीव स्टेबल है उनकी हाल खत्रे से बाहर है इसको दुरा ब्यान तेखे मेटा मकसद यह है कि आपको इस बात के बारे में एसास ह होना चाहिए कि नमबर वान ही हाज मल्टिपल प्रॉब्लम एक प्रॉब्लम नहीं है हाइपटेंसिव है ब्लड प्रेशन उनका ज्यादा है अनकंट्रोल्ड उनकी डाइबटीज है शुगर उनकी अनकंट्रोल्ड है कल जब आए थे तो दब उनका 180 फास्टिंग ब्लड श कि को माबडिटीज में कहा जाता है बाकी जंदगी अल्ला ताला के हाथ में होती है इंशालला हमारे अंदाजे से और इन सब के अंदाजे से यह हैं कि ही स्टेबल और इंशालला जल्दी इस मुश्कल से बाहर निकलाएगा एक मिन की बात सब्सक्राइब परॉने मुल में अगर वहां हमारे पास कोई वह खामोशी आपको भी पता है कि परमिशन तो इनको जो भी होगी वह कोड़ से ही मिलेगी बाकी जहां तक तक दानलुक है बाहर का हमने उनके साथ सारी उनकी रिपोर्ट्स शेयर की हैं उनके जो अपने मौलेज हैं जिनका नाम डॉक्टर अदनान है उनसे हर बात डिसकास होती है ट्रीट्मिंट डिसकास होता है उनके अप्रूवल के बाद हम बाकाइदा ट्रीट्मिंट और हमने रि को इस नो के पाफ नो के पाफ जो पूछ दोख करें यह में पेटा आपको मेरे चौटी दफा कर रही हूं अब आप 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 अप तेहान से सुनी जिए मैंने कल उनके पास गई थी जब तो मैंने उनकी तब़ियत के बारे में पूछने के बाद इमरान खान सहाब और चीफ म facility की जरूरत है हमने जहास त्यान रखावा है अगर बाहर से आप को डॉक्टर बुलवाना चाहते हैं हम डॉक्टर भी बुलवा लेंगे whatever we want we are there to help you in your treatment उन्होंने आगे से ये फरमाया कि मैं अपना यहां जो इलाज हो रहा है बलके उन्होंने बहुत तारी आयास की की कि लूक्ट मेरा दिशान भी थे जचाने ऑर्नी पुद्व знаю कि यह इने अपने मुद्मवन का इजार किया और अपने भाई ओंवगा अज्स पर वह इस हमारी ठान वे है प्रड़िया को एंस धहीं हो सकती है नहीं पेटर यह पेले भी बताया था कि जो लो प्लाइट और वो ले रहे थे उसमें पॉइंट वन पर्सन विच बीज कि अगर सौम एक हजार मरीज ले रहा है या दो हजार मरीज उसमें उसमें चाहिए चांस हो कोई बाउट पांच केसे ऐसे रिकॉर्ड़ेड है ते डैन क रहते हैं तो डैफिनेटली जो डाइग्नोज इन्होंने की है 99 फीसद डाइग्नोज वही है और इंशालला इसका नतीज़ा एक दो दिन की स्यासत करें और या करें मरीयम औरंग जेव ने मुझे आज़ उनाथ तो फूई कि एक एक सेक्ट इमपॉर्टन्ट ये मरीयम औरंग जेव जो फर्मा रही है जवाब देने के लिए और बते रहे हैं मैं आपको उनकी तबियत के बारे में बताने आई हूं वो जिनकी तबियत यहां खराब है वो हमारे हर काम से मुतमिल है अब आगी बोलते रहे हैं तो बोलते हैं